हेला फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जी के ट्रिक्स लिस्चादिक में दोस्तों कल जैसा कि RRB NTPC CBT1 के रिजल्ट से रिगार्डिंग एक सोसल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा एक नोटिस जो है वाइरल हो रहा था जिसमें बताया जा रहा था कि आपका 10 सेप्टेंबर को रिजल्ट गोशीत कर दिया जाएगा रात को 8 बज़े सभी RRB के ऑफिशल लिबसाइट्स पर पर परंतु इसी के रिगार्डिंग कई सारे दोस्तों के मन में एक क्वा रिवाइजड आंसर की आएगी या फिर डाइरेक्ट रिजल्ट आएगा उसके बाद तीसा एक कोश्चन ये भी है कि मिनिस्ट्री आइसोलेटेट के टेग्री और एंटीपीसी सीबीटीवन का रिजल्ट साथ में आएगा तो इस तिनों के बारे में हम आपको आंसर देंग है और हम दोस्तों हमारे चैनल पर सिर्फ आपको अथेंटिक जो ओफिशियल चीजे होती है वही आपको बताई जाती है कोई भी फेक न्यूज नहीं बताई जाती है तो चले हम दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं इससे पहले जो चैनल पर नहीं है प्लीज चैनल को सब जाएगा ठीक है उसी के रिगार्डिंग यह जो कोश्चन है दोस्तों के मंद में मतलब आया है कि क्या RRB किसी भी result से पहले कभी कोई notice देता है तो हम इसका आंसर जो बताएंगे आपको यहीं क्या दिया है notice दिया है कि यह हम आपको 25 मतलब सारी complete हो गई प्रोसेस 25 तारीक को मतलब कि अपने मानके चलो इसको सेप्टेमबर मान लिए हमने उसी के साथ में result के साथ उसके बारे में और क्या लिखा जाता है कि आपकी जो master की होगी ठीक है मतलब जो final answer की होगी वह भी उसमें आ जाएगी और उसमें साथ ही साथ आपका अपने score card भी देख सकते हैं तो यह तीन चीज मेंशन रहती है ठीक है तो मतलब यही बात है कि अगर और भी जो है कोई भी result देती है तो उससे पहले result देने से कम से कम 2-5 दिन पहले वह अपना notice जारी करती है कि हां अब हम result की सारी process कर लिए और आपको जल्दी result देने वाले है according to time तो दोस्तों हम आपक एकदम परफेक्ट ऐसा केसे बोल सकते है कि आरर भी किसी भी result से पहले notice देती है तो हम आपको एक officially मतलब कई सारे notice है जो आपको officially बताते है तो चलिए हम देख लेते हैं तो देखिए दोस्तों जब आरबी एलपी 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 एंट टेखनिशन की सफ़स्ट इस्टेज का जो सीबीटी वन हुआ था ठीक है उसके बाद भी मतलब की रिजल्ट से रिलेटेड पहले notice दिया गया था जैसे रिजल्ट इन्हों रिजल्ट से पहले इन्हों दिया था notice क्या दिया था कि Government of India Railway इस्टेज कंप्यूटर बेसीबी टीवीट वाज विद द लिस्ट प्रोविजनल शॉटेट नो शॉट लिटेट चेंडिया फॉर अपेरिंग इन सेकंड इस्टेज सीबीटी है वीन पब्लीजड ओन दौफिशल वेबसाइट ठीक है मतलब कि यह 211 को मतलब उन्होंने कर दिया था ठीक है यह 211 को हम उससे पहले रिजर्ट को घोशित कर देंगे तो इसी प्रिकार से देखा जाए तो दोस्तों कई सारे जो एक्जाम हुई है उनमें रर्वी जो है जब भी CBT1 लेती है या CBT2 लेती है कोई भी एक्जाम लेत आगे बढ़ते हैं उम्मिद करते हैं आपको दोस्तों समझ में आयोगा हमारा चैनल जो है हमारा यूट्यूब चैनल जो है यह सीप और सीब आपको ऑफिशल चीज होती है उसी को आपको मेंशन करके बताया जाता है दूसरा कोशन है एक तो दोस्तों यह भी एक जो कोशन की रिवाइज आंसर की आएगी है फिर डायरेक्ट रिजर्ट आएगा तो यहां पर भी दो कंडिशन मनती है दोस्तों ठीक है पहली कंडिशन यह होती है कि जैसे आपने अब्जेक्शन लिए कई सारे कोश्चन पर अभी अब्जेक्शन लिए गाए है तो अगर अब्जेक्शन को सही किया फिर भी अगर लगता है कि हमें एक बार फिर से आंसर की रिवाइज देनी चाहिए तो अगर उसमें भी किसी प्रकार की गलती होती है तब कर जाके सेकंड अप्लाई होती है ठीक है सेकंड जो है कंडिशन अप्लाई होती है कि आपको डायरेक्ट क्या होगी कि आपने कई सारे questions पर CPT1 के जो है answer की पर objection लिए परंतु RRB नो उसको सब कुछ को correct कर करके ठीक है सब correct कर लिया और देख लिए कि यहाँ सारे questions सही कर दिया हमने जो question हटाने थे वह हटा भी दिया जिनके सही करने थे objection objection राइस करके मतलब जिनको सही करने थे जिन पर भी objection रेस किया गए है वह अगर सही कर दिया है तो सेकंड स्टेज में क्या करेगा सेकंड कंडिशन में यही करेगा कि वह direct result देगा आपका और result के साथ ही आपको final master की answer की भी देगा ठीक है master की भी जाएगा या फिर final answer की भी देदेगा और साथ में scorecard भी आपका जिनरेट कर दिया जाएगा तो कहने का मतलब यही है कि maximum जो है 99% क्या होता है कि सेकंड कंडिशन ही होती है आपका direct result आता है और उसी के साथ में final answer की आ जाती है आपकी ठीक है साथ में आएगा या नहीं आएगा परंतु में अपना एक personal view बताता हूं कि देखिए लगभग 8-9 मेने होने पर आहे MI क्या exam हुए ठीक है मलकी 15 दिसंबर से 18 दिसंबर 2020 के बीच में लिया गया था क्या लिया गया था ministerial isolated का exam अब उसी के बाद ntpc cpt1 का जो है exam भी हो चुका है परंतु अभी भी ministerial isolated के result का कोई भी अता पता नहीं है ट्विटर पैसे regarding campaign भी चलाए गये परंतु अभी तक क्या रर्वी की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं दिया गया इससे result से related तो बस हम यहीं कहना चाहेंगे कि दोस्तो 99% तो ऐसी ही उम्मिद लग रही है अगर ntpc के अगर result दे दिया इन्होंने पहले तो MI वाले गुस्ता हो जाएंगे इसलिए धियान रखें कि मुझे ऐसा लगता है कि 99% ऐसा लगता है कि ministerial MI का result और ntpc cbt1 का result दोनों ही साथ में दिया जाएगा मतलब पहले जैसे MI का result दे दिया आज और उसके चार दिन बाद फिर और वह ntpc cbt1 का result दे देंगे यह हमारा ऐसा मानना है हमारे दोस्तों का ठीक है हमारा ही personal view है ऐसा कि MI और ntpc cbt1 दोनों ही आगे पिछे result देंगे दो से चार दिन आगे पीछे तो पहले MI का result आएगा उसके बाद ही ntpc का result आएगा दोस्तों ठीक है उम्मित करता दोस्तों आपको वीडियो समझ में आयोगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरू दबाएगा रेलवे भरती बोट की पलपल की अ वाटसप ग्रूप को भी जॉइन किजिए तो चले दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तक लिए अपना ख्याल रखें के बाई